हेलो फ्रेंड्स, मैं Pinky Edu Hub Online Classes में आप सबका स्वागत करती हूं। फ्रेंड्स फ्रेंड्स मैं आपको Rajasthan gk कराती हूं। मैं आपको पीटीईटी और bstc में आपके Rajasthan gk में जिस तरह के क्वेश्चन आने की संभावना है या जिस तरह के क्वेश्चन आएंगे उसी तरह के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं आपको करवा रही हूँ फ्रेंड्स Rajasthan gk में। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। आपका पहला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पटेलिया बिछी बिछियो व एवं लालर है। पटेलिया बिछियो एवं लालर क्या है? राजस्थानी लोकगीत के नाम है। पटेलिया बिछियो एवं लालर ये सब क्या है फ्रेंड्स? ये राजस्थानी लोकगीत के नाम है। ठीक है, फिर नेक्स्ट, राजपूताने का वह प्रसिद्ध लोकगीत जिसमें ऊंट के श्रृंगार का वर्णन मिलता है। राजपूताने का वह प्रसिद्ध लोकगीत कौन सा है फ्रेंड जिसमें गीत के माध्यम से ऊंट के श्रृंगार का वर्णन किया जाता है? तो क्या है वो? गोरबंद। क्या है? गोरबंद राजपूताने का प्रसिद्ध लोकगीत है। इस गोरबंद में जो है पूरे ऊंट के श्रृंगार का वर्णन किया जाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राजा ने संगीतज्ञों एवं विद्वानों को दरबार में आश्रय दिया जिसे गंधर्व वायसी कहा जाता है? वो कौन से राजा थे फ्रेंड्स जिन्होंने संगीतज्ञों एवं विद्वानों को अपने दरबार में आश्रय दिया था और जिसे गंधर्व वायसी कहा जाता था? तो कौन है वो राजा? सवाई प्रताप सिंह। कौन है फ्रेंड्स? सवाई प्रताप सिंह। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, मोरचंग किस श्रेणी का वाद्य यंत्र है? जो मोरचंग एक वाद्य यंत्र है वो कौन सी श्रेणी का वाद्य यंत्र है फ्रेंड्स? तो सुशीर, सुशीर श्रेणी का मोरचंग एक वाद्य यंत्र है। ठीक है, फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के कितने जिलों की साक्षरता दर राज्य की औसत साक्षरता दर से अधिक है? राजस्थान के, राजस्थान में ऐसी कितने जिले हैं फ्रेंड जिसकी साक्षरता दर राज्य की औसत साक्षरता दर से अधिक है? तो ऐसे चौदह जिले हैं। कितने हैं फ्रेंड्स? चौदह जिले। फिर देखें नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान की जनगणना 2011 के अनुसार, राजस्थान की जनगणना 2011 के अनुसार निम्न में से कौन सा एक जिला जीरो से छह आयु वर्ग में सर्वाधिक लिंगानुपात रखता है? राजस्थान में ऐसा कौन सा जिला है फ्रेंड्स जिसमें जनगणना 2011 के अनुसार जीरो से लेके छह वर्ष की आयु तक के वर्ग में सर्वाधिक लिंगानुपात रखता है? तो कौन सा है वो जिला? बांसवाड़ा। कौन सा है फ्रेंड्स? बांसवाड़ा। फिर आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान की कुल साक्षरता दर थी। 2011 की जनगणना के अनुसार देखा जाए तो राजस्थान की कुल साक्षरता दर कितनी थी? छियासठ पॉइंट एक प्रतिशत। कितनी थी फ्रेंड्स? छियासठ पॉइंट एक प्रतिशत थी साक्षरता दर। किसके हिसाब से, कितनी, किसकी जनगणना के हिसाब से? 2011 की जनगणना के हिसाब से। फिर आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में ग्रामीण महिला साक्षरता दर कितनी है? 2011 के अनुसार, 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में जो ग्रामीण महिला साक्षरता दर है वो कितनी है? तो 45.8 प्रतिशत। कितनी है फ्रेंड्स? 45.8 प्रतिशत है। फिर देखें आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन, मल्लीनाथ पशु मेला किस स्थान पर आयोजित किया जाता है? मल्लीनाथ, कौन सा फ्रेंड्स? मल्लीनाथ पशु मेला वो कौन से स्थान पर आयोजित किया जाता है? तो वो तिलवाड़ा में आयोजित किया जाता है। कहाँ आयोजित किया जाता है फ्रेंड्स? तिलवाड़ा में। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में प्रसिद्ध झेला बावजी के मेले का संबंध किस जनजाति से है? राजस्थान में एक प्रसिद्ध झेला बावजी का मेला है, वो किस, कौन सी जनजाति से संबंधित है? तो वो डामोर जनजाति से संबंधित है। झेला बावजी का मेला डामोर जनजाति से संबंधित है फ्रेंड्स। फिर आगे देखें नेक्स्ट क्वेश्चन, होली के अवसर पर इलोजी की सवारी कहाँ निकाली जाती है? होली के अवसर पर इलोजी की सवारी कहाँ निकाली जाती है? बाड़मेर में। तो जो बाड़मेर में फ्रेंड्स होली के अवसर पर इलोजी की सवारी निकाली जाती है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, वीर तेजाजी पशु मेला आयोजित होता है। वीर तेजाजी पशु मेला कहाँ आयोजित होता है? तिलवाड़ा में। तिलवाड़ा, तिलवाड़ा में फ्रेंड्स वीर तेजाजी पशु मेला आयोजित होता है। फिर देखें आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, वृक्षों के संरक्षण से संबंधित मेला कौन सा है? वृक्षों के संरक्षण के लिए एक मेला रखा जाता है, उससे संबंधित मेला कौन सा है? खेजडली का मेला। जो फ्रेंड्स खेजडली का जो मेला है वो वृक्षों के संरक्षण से संबंधित मेला है। फिर देखें आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में वॉलस्टोनाइट कहाँ पाया जाता है? राजस्थान में वॉलस्टोनाइट कहाँ पाया जाता है? तो सिरोही व डूंगरपुर में। सिरोही व डूंगरपुर जिले में वॉलस्टोनाइट पाया जाता है फ्रेंड्स। क्लियर है? फिर आगे देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य की कुल स्थलीय सीमा की लंबाई है। राज्य की कुल स्थलीय सीमा लंबाई पूछ रहे हैं फ्रेंड्स, तो कितनी है? राज्य की कुल स्थलीय सीमा लंबाई कितनी है? 5920 किलोमीटर। कितनी है फ्रेंड्स? 5920 किलोमीटर है राज्य की कुल स्थलीय लंबाई। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, गोगुंदा और कुंभलगढ़ के मध्य का भाग कहलाता है। गोगुंदा क्या कह रहे हैं फ्रेंड्स? गोगुंदा और कुंभलगढ़ के जो मध्य का भाग है वो क्या कहलाता है? तो वो भोराट का पठार कहलाता है। भोराट का पठार कहलाता है। गोगुंदा और कुंभलगढ़ के मध्य का भाग भोराट का पठार कहलाता है फ्रेंड्स। क्लियर है? फिर आगे देखें नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में किसान आंदोलन का जनक माना जाता है। राजस्थान में किसान आंदोलन का जनक किसे माना जाता है? तो विजय सिंह पथिक को। विजय सिंह पथिक को फ्रेंड्स किसान आंदोलन का जनक माना जाता है। क्लियर है? फिर देखें नेक्स्ट क्वेश्चन, ऊंट के श्रृंगार का वर्णन किस गीत में किया जाता है? ऊंट के श्रृंगार का वर्णन किस गीत में किया जाता है? गोरबंद में। किसमें किया जाता है? गोरबंद एक लोकगीत है जिसमें ऊंट के श्रृंगार का वर्णन किया जाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में डूंगरपुर और बांसवाड़ा को पृथक करने वाली नदी है। राजस्थान में डूंगरपुर जिले को और बांसवाड़ा को पृथक करने वाली, अलग करने वाली नदी कौन सी है फ्रेंड्स? पृथक करने वाली नदी कौन सी है? माही नदी। माही नदी ऐसी है फ्रेंड्स जो डूंगरपुर और बांसवाड़ा को पृथक करने वाली नदी है। फिर आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, राजस्थान का सबसे प्राचीन संगठित उद्योग है। राजस्थान का सबसे प्राचीन संगठित उद्योग कौन सा है? सूती वस्त्र उद्योग। कौन सा है फ्रेंड्स? सूती वस्त्र उद्योग। जो सूती वस्त्र उद्योग है वो राजस्थान का सबसे प्राचीन संगठित उद्योग है। क्लियर? फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान की भौगोलिक स्थिति क्या है? राजस्थान की भौगोलिक स्थिति पूछ रहे हैं तो देखिए फ्रेंड्स, राजस्थान की भौगोलिक स्थिति 23 डिग्री 30 एवं 30 डिग्री 12 उत्तरी अक्षांश, फिर है गुणत्तर डिग्री तीस एवं अठहत्तर डिग्री सत्रह पूर्वी देशांतर के मध्य है फ्रेंड्स। क्लियर है? ठीक है फ्रेंड्स, समझ आई आपको ये बात? फ्रेंड्स क्या क्वेश्चन पूछ रहा है? राजस्थान की भौगोलिक स्थिति पूछ रहा है। तो राजस्थान की भौगोलिक स्थिति क्या है? तेईस डिग्री तीस एवं तीस डिग्री बारह तो उत्तरी अक्षांश है और उनहत्तर डिग्री तीस एवं अठहत्तर डिग्री सत्रह पूर्वी देशांतर के मध्य है। क्या बता रहे हैं स्थिति? तेईस डिग्री तीस एवं तीस डिग्री बारह उत्तरी अक्षांश और उनहत्तर डिग्री तीस एवं अठहत्तर डिग्री सत्रह पूर्वी देशांतर के मध्य की है भौगोलिक स्थिति। ठीक है, फिर देखिए आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के कौन से भाग में सर्वाधिक वर्षा होती है? राजस्थान के कौन से भाग में सर्वाधिक वर्षा होती है? दक्षिणी पूर्वी भाग। राजस्थान का जो दक्षिणी पूर्वी भाग है फ्रेंड्स, वहां पे सर्वाधिक वर्षा होती है। फिर देखिए आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में संभागों एवं जिलों की संख्या है। राजस्थान में संभागों और जिलों की संख्या कितनी है? सात संभाग है और तैंतीस जिले हैं। राजस्थान में फ्रेंड्स सात तो संभाग है और तैंतीस जिले हैं। ठीक है, फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान की एक हजार सत्तर किलोमीटर लंबी पाकिस्तानी से लगी सीमा रेखा का क्या नाम है? राजस्थान की एक सौ सत, एक हजार सत्तर किलोमीटर, एक हजार सत्तर किलोमीटर लंबी पाकिस्तान से लगी सीमा रेखा का नाम पूछ रहे हैं, तो क्या है सीमा रेखा का नाम? रेड क्लिफ रेखा। क्या है फ्रेंड्स? रेड क्लिफ रेखा। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान का क्षेत्रफल कितना भू, भूभाग रेगिस्तानी है? राजस्थान के क्षेत्रफल का कितना भूभाग रेगिस्तानी है? तो लगभग दो तिहाई। राजस्थान के क्षेत्रफल का लगभग दो तिहाई जो भूभाग है वो रेगिस्तानी है। फिर आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, ये रॉक फास्फेट के राजस्थान में प्रमुख स्थान है। कौन से हैं रॉक फास्फेट के राजस्थान में प्रमुख स्थान? झामर, झामर कोटड़ा, कोटड़ा क्या है? झामर कोटड़ा व बिरमानिया। क्या है रॉक फास्फेट के, फास्फेट के राजस्थान में प्रमुख स्थान कौन से हैं? झामर कोटड़ा, कोटड़ा और बिरमानिया, ये रॉक फास्फेट के राजस्थान में प्रमुख स्थान है।
फिर देखें नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान की लंबाई कितनी है? राजस्थान की लंबाई पूछ रहे हैं, राजस्थान की लंबाई कितनी है? पूर्व से पश्चिम आठ सौ उनहत्तर किलोमीटर एवं उत्तर से दक्षिण 826 किलोमीटर। पूर्व से पश्चिम देखें तो आठ सौ उनहत्तर किलोमीटर है और उत्तर से दक्षिण देखें तो 826 किलोमीटर है। ठीक है फ्रेंड्स, पूर्व से पच्चीस आठ सौ उनहत्तर किलोमीटर लंबाई है पूर्व से पश्चिम और उत्तर से दक्षिण 826 किलोमीटर है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान का क्षेत्रफल भारत के क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? राजस्थान का जो क्षेत्रफल है फ्रेंड्स वो भारत के क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? तो देखिए कितना प्रतिशत है, दस पॉइंट चार एक प्रतिशत। ठीक है, कितना है फ्रेंड्स? दस पॉइंट चार एक प्रतिशत। ये जो है राजस्थान का क्षेत्रफल भारत के क्षेत्रफल का दस पॉइंट चार एक प्रतिशत है। क्लियर है? फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के किस जिले में सूर्य के किरणों का तिरछापन सर्वाधिक होता है? राजस्थान में वो कौन सा जिला है जहाँ पे सूर्य की किरणों का तिरछापन सर्वाधिक सर्वाधिक होता है? तो श्री गंगानगर। कौन सा जिला है फ्रेंड्स? श्री गंगानगर। फिर देखें नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान का क्षेत्रफल इजरायल से कितना गुना है? राजस्थान का जो क्षेत्रफल है फ्रेंड्स वो इजरायल से कितना गुना है? तो सत्रह गुना बड़ा है। राजस्थान का जो क्षेत्रफल है वो सत्रह गुना बड़ा है इजरायल से। ठीक है, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, लच्छू महाराज का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है? जो लच्छू महाराज है उनका संबंध कौन से शास्त्रीय नृत्य से है फ्रेंड्स? कथक से। किससे है? कथक से। फिर आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में चलने वाली शुष्क और धूल भरी हवाएं कहलाती है। राजस्थान में चलने वाली शुष्क और धूल भरी हवाएं क्या कहलाती है? लू। क्या कहलाती है फ्रेंड्स? लू कहलाती है। फिर आगे देखो next question, annals and antiquities, annals and antiquities of Rajasthan के रचयिता है। Annals and antiquities of Rajasthan के रचयिता कौन है? Colonel James Tod. Colonel James Tod annals and antiquities of Rajasthan के रचयिता है। फिर देखें आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है? राजस्थान का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है? भरतपुर को। भरतपुर को राजस्थान का प्रवेश द्वार कहा जाता है फ्रेंड्स। फिर देखिए आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के किस होटल को पर्यटन के क्षेत्र में पांच सितारा पांच सितारा होटल का पुरस्कार मिला? राजस्थान के कौन से होटल को पर्यटन के क्षेत्र में पर्यटन के क्षेत्र में पांच सितारा होटल का पुरस्कार मिला? तो जयपुर के जल महल को। किसे मिला है फ्रेंड्स? जयपुर के जल महल को पर्यटन के क्षेत्र में पांच सितारा होटल का पुरस्कार मिला है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, ढोल नृत्य किस क्षेत्र में किया जाता है? जो ढोल नृत्य है फ्रेंड्स वो कौन से क्षेत्र में किया जाता है? जालोर में। कहाँ किया जाता है? जालोर में किया जाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, बिजोलिया किसान आंदोलन के प्रेरणा थे। बिजोलिया किसान आंदोलन के प्रेरणा थे विजय सिंह पथिक। विजय सिंह पथिक बिजोलिया किसान आंदोलन के प्रेरणा थे। फिर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, जून माह में सूर्य किस जिले में लंबवत चमकता है? जून माह में जो सूर्य है वो किस जिले में लंबवत चमकता है? बांसवाड़ा में। कहाँ चमकता है फ्रेंड्स? बांसवाड़ा में। फिर देखें आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, बनास नदी का उद्गम स्थल है। बनास नदी का उद्गम स्थल कौन सा है? खमनोर। खमनोर जो है बनास नदी का उद्गम स्थल है। ठीक है, राजसमंद भी कह सकते हैं इसे। फिर आगे देखें नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, फिर आगे देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान सरकार द्वारा संचालित राजकीय लवण स्रोत कहाँ पर स्थित है? राजस्थान सरकार द्वारा संचालित राजकीय लवण स्रोत कहाँ पर स्थित है? डीडवाना व पंचभद्रा में। कहाँ स्थित है? डीडवाना व पंचभद्रा में राजकीय लवण स्रोत स्थित है। ठीक है फ्रेंड्स, आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, उड़िया पठार किस जिले में स्थित है? उड़िया पठार कौन से जिले में स्थित है? सिरोही में। कहाँ स्थित है? सिरोही में। फिर आगे देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान का सबसे अधिक वर्षा वाला जिला कौन सा है? राजस्थान में वो कौन सा जिला है फ्रेंड्स जहाँ पे सर्वाधिक वर्षा होती है? तो झालावाड़ में। कहाँ होती है? झालावाड़ में सबसे अधिक वर्षा होती है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, चित्तौड़ का किला किसने बनवाया था? चित्तौड़ का जो किला है फ्रेंड्स वो किसने बनवाया था? चित्रांगद ने, चित्रांगद मौर्य ने बनाया था। सातवीं शताब्दी में। चित्रांगद मौर्य ने बनाया था। कब बनाया था? सा, सातवीं शताब्दी में बनाया था। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में शीशे की सबसे बड़ी खान कहाँ स्थित है? जावर में। राजस्थान में शीशे की सबसे बड़ी खान कहाँ स्थित है? जावर में स्थित है। ठीक है फ्रेंड्स, जावर में शीशे की सबसे बड़ी खान स्थित है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का एकमात्र रावण मंदिर कहाँ है? भारत का एकमात्र रावण मंदिर कहाँ पर है? जोधपुर में। जोधपुर एक ऐसा एकमात्र जिला है फ्रेंड जहाँ पे रावण का एकमात्र मंदिर है। जोधपुर में ही एकमात्र मंदिर है रावण का। ठीक है फ्रेंड्स, फिर देखें नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा से लगने वाले जिले कौन-कौन से हैं? राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय सीमा से लगने वाले जिले कौन-कौन से हैं? तो चार जिले हैं। वो चार जिले कौन-कौन से हैं? बाड़मेर, जैसलमेर, बीकानेर एवं श्री गंगानगर। जो चार जिले कौन से हैं फ्रेंड्स? बाड़मेर, जैसलमेर, बीकानेर एवं गंगानगर। ये चार जिले ऐसे हैं जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा से लगने वाले जिले हैं। फिर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में मैगजीन हेतु का मैगजीन हेतु का सबसे बड़ा उत्पादक जिला कौन सा है? राजस्थान में मैग्नीज मैग्नीज हेतु का सबसे बड़ा उत्पादक जिला कौन सा है? बांसवाड़ा। बांसवाड़ा जो फ्रेंड्स मैग्नीज मैग्नीज हेतु का सबसे बड़ा उत्पादक जिला है। फिर देखें नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान की सीमा किस राज्य से सर्वाधिक लंबाई में लगती है? राजस्थान की जो सीमा है फ्रेंड्स वो कौन से राज्य से सर्वाधिक लंबाई में लगती है? तो मध्य प्रदेश। कौन से? मध्य प्रदेश। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, कर्क रेखा। कर्क रेखा राजस्थान के किस जिले से छूती हुई गुजरती है? जो कर्क रेखा है फ्रेंड्स वो राजस्थान के कौन से जिले से छूती हुई गुजरती है? तो डूंगरपुर व बांसवाड़ा से होकर गुजरती है। डूंगरपुर व बांसवाड़ा से होकर कर्क रेखा गुजरती है फ्रेंड्स। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, संत रैदास किसके शिष्य थे? संत रैदास किसके शिष्य थे? संत रामानंद जी के। किसके थे फ्रेंड्स? संत रामानंद जी के। संत रैदास जो थे फ्रेंड्स वो संत रामानंद जी के शिष्य थे।
फिर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, जिस नदी का जल अरब सागर में प्रवाहित नहीं होता वह कौन सी नदी है? ऐसी कौन सी नदी है फ्रेंड जिसका जल जो है वो अरब सागर में प्रवाहित नहीं होता है? तो वो है खारी। कौन सी है? खारी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे अधिक नदियों का संभाग कहाँ पे, किस संभाग में पाई जाती है? सबसे अधिक नदियां किस संभाग में पाई जाती है? कोटा में। कहाँ पाई जाती है? कोटा में। फिर आगे देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में खारी पानी की झीलें में सागर का, सागर के अवशेष क्या कहलाते हैं? राजस्थान में जो खारे, खारे पानी की जो झीलें हैं उसमें सागर के अवशेष क्या है? वो थैटिस सागर। क्या है? थैटिस सागर। फिर पश्चिमी रेगिस्तान की सबसे लंबी नदी, पश्चिमी रेगिस्तान की सबसे लंबी नदी कौन सी है? बनास नदी। जो पश्चिमी रेगिस्तान है उसकी सबसे लंबी नदी बनास नदी है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, किस योजना के द्वारा, किस योजना के द्वारा लघु और सीमांत किस, आ, किसानों को सिंचाई कार्य में सहायता दी जाती है? कौन सी योजना के द्वारा फ्रेंड्स लघु और सीमांत किसानों को सिंचाई के कार्य करने के लिए सहायता दी जाती है? तो जीवन धारा योजना। कौन सी योजना है? जीवन धारा योजना। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, लिलटास पुरस्क-, पुस्तक के रचयिता है। लिलटास पुस्तक के रचयिता है कन्हैया लाल सेठिया। कौन है फ्रेंड्स? कन्हैया लाल सेठिया। फिर देखें नेक्स्ट क्वेश्चन, मांडलगढ़ के पास कौन सी तीन नदियां त्रिवेणी संगम बनाती है? मांडलगढ़ के पास वो कौन सी तीन नदियां हैं फ्रेंड्स जो त्रिवेणी संगम बनाती है? बनास, बेडच और मेनाल नदी। बनास, बेडच और मनाल नदी जो है फ्रेंड्स मांडलगढ़ के पास त्रिवेणी संगम बनाती है। फिर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में सर्वप्रथम सूर्योदय किस जिले में होता है? राजस्थान में सर्वप्रथम सूर्योदय कौन से जिले में होता है? धौलपुर में। कहाँ होता है फ्रेंड्स? धौलपुर में। फिर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान का सर्वाधिक ठंडा स्थान कौन सा है? राजस्थान का सबसे सर्वाधिक ठंडा स्थान कौन सा है? माउंट आबू। कौन सा है फ्रेंड्स? माउंट आबू। फिर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वतंत्रता आंदोलन में अहम भूमिका निभाने वाले स्वतंत्रता सेनानी लादू राम जोशी का जन्म किस जिले में हुआ? स्वतंत्रता आंदोलन में जो जिन्होंने अहम भूमिका निभाई थी उन स्वत, वह स्वतंत्रता सेनानी लादू राम जोशी का जन्म किस जिले में हुआ? तो सीकर में हुआ। कहाँ हुआ फ्रेंड्स? सीकर में, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, राजस्थान का सांगवान सागवान कौन सा वृक्ष कहलाता है? रोहिड़ा। जो राजस्थान का रोहिड़ा है फ्रेंड्स वो सागवान वृक्ष कहलाता है, ठीक है। फिर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, सरिस्का में बाघों के बाघों के विलुप्त होने की घटना की जांच हेतु केंद्र सरकार ने किसकी अध्यक्षता में कार्य बदल कार्यदल बनाया है? सरिस्का में बाघों के विलुप्त होने की जो घटना की जांच हेतु केंद्र सरकार ने केंद्र सरकार ने किसकी अध्यक्षता में कार्यदल बनाया है? सुनीता नारायण। सुनीता नारायण के अध्यक्ष में अध्यक्षता में कार्यदल बनाया है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, राजस्थान का सर्वाधिक शुष्क स्थान कौन सा है? राजस्थान का सर्वाधिक शुष्क स्थान कौन सा है? फलौदी। फलौदी जो कि जोधपुर में फ्रेंड्स, राजस्थान का सर्वाधिक शुष्क स्थान फलौदी। फिर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान का सर्वाधिक लू और आंधी वाला जिला कौन सा है? राजस्थान का सर्वाधिक लू और आंधी वाला जिला कौन सा है? तो श्री गंगानगर। श्री गंगानगर में सर्वाधिक लू और आंधी वाला जिला है, ठीक है फ्रेंड्स। फिर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, हल्दी घाटी के युद्ध में हल्दी घाटी के युद्ध में किस मैदान में राणा प्रताप मुगल सेना से घिर गए थे? हल्दी घाटी का जो युद्ध हुआ था फ्रेंड्स, उसमें उस मैदान में राणा प्रताप जो है वो मुगल सेना से घिरे गए थे। कौन किस मैदान में, कौन से मैदान में राणा प्रताप जो है मुगल सेना से घिर गए थे? तो वो खमनोर गांव के रक्त तलाए के मैदान में। कहाँ फ्रेंड्स? खमनोर गांव के रक्त तलाई के मैदान में, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, हीरा राजस्थान में कहाँ पाया जाता है? हीरा राजस्थान में कहाँ पाया जाता है? केसरपुरा में। कहाँ पाया जाता है फ्रेंड्स? केसरपुरा में हीरा पाया जाता है। फिर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में बेंटोनाइट के भंडार कहाँ स्थित है? राजस्थान में बेंटोनाइट के भंडार कहाँ स्थित है? झालावाड़ में स्थित है। कहाँ स्थित है फ्रेंड्स? झालावाड़ में। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान का सबसे पूर्वी जिला कौन सा है?
धौलपुर। राजस्थान का पूर्वी जिला कौन सा है? धौलपुर। फिर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, लूनी नदी के पास कौन सा शहर बसा हुआ है? लूनी नदी के पास कौन सा शहर बसा हुआ है? Ajmer. Next question friends, Rajasthan के किस लोक देवता ने मुस्लिम आक्रमणकारी महमूद गजनवी के साथ युद्ध किया था? राजस्थान के वो कौन से लोक देवता थे फ्रेंड्स जिन्होंने मुस्लिम आक्रमणकारी मुस्लिम आक्रमणकारी महमूद गजनवी के साथ युद्ध किया था? तो वो कौन थे लोक देवता? गोगा जी। कौन थे फ्रेंड्स? गोगा जी थे। ठीक है फ्रेंड्स, तो आज के क्वेश्चन यहीं पे समाप्त होते हैं। चलिए एक बार हम इसको क्विक रिवाइज करते हैं जिससे आपको क्वेश्चन और अच्छे से याद हो जाएंगे। आपको कोई भी डाउट है फ्रेंड्स तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं, मैं उसका आंसर दे ज़रूर देने की कोशिश करूंगी। और अगर आपको क्लास अच्छी लग रही है फ्रेंड्स तो प्लीज़ क्लास को लाइक कीजिए। आप लाइक करते हैं तो मेरा मोटिवेशन लेवल भी बढ़ता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए हम इसको फटाफट एक बार रिवाइज कर लेते हैं। क्लिक, ठीक है, तो देखिए क्या है क्वेश्चन। पटले, पटेलिया, बिछिया और, और लालर, ये सब क्या है? ये राजस्थानी लोकगीतों के नाम हैं। ठीक है, फिर देखें राजपूताने का वह प्रसिद्ध लोकगीत जिसमें ऊंट के श्रृंगार का वर्णन मिलता है, तो वो कौन सा है? गोरबंद। गोरबंद में ऊंट के श्रृंगार का वर्णन मिलता है फ्रेंड्स। किस राजा ने संगीतज्ञों एवं विद्वानों को दरबार में आश्रय दिया जिसे गंधर्ववासी कहा जाता है? तो सवाई प्रताप सिंह ने। किसने दिया था आश्रय? सवाई प्रताप सिंह ने। मोरचंग किस श्रेणी का वाद्य यंत्र है? सुशीर। कौन सी श्रेणी का है? सुशीर श्रेणी का। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के कितने जिलों की साक्षरता दर राज्य की औसत साक्षरता दर से अधिक है? तो चौदह जिलों से। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान की जनगणना 2011 के अनुसार निम्न में से कौन सा एक जिला जीरो से छह आयु वर्ग में सर्वाधिक लिंग अनुपात रखता है? बांसवाड़ा। कहाँ रखते हैं? बांसवाड़ा में। फिर देखें नेक्स्ट क्वेश्चन, 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान की कुल साक्षरता दर कितनी है? छियासठ पॉइंट एक प्रतिशत। कितनी है? छियासठ पॉइंट एक प्रतिशत। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान की जनगणना के अनुसार राजस्थान में ग्रामीण महिला साक्षरता दर कितनी है? पैंतालीस पॉइंट आठ। कितनी है फ्रेंड्स? पैंतालीस पॉइंट आठ प्रतिशत। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, मल्लीनाथ पशु मेला किस स्थान पर आयोजित होता है? तिलवाड़ा में। कहाँ आयोजित होता है? तिलवाड़ा में आयोजित होता है।
राजस्थान में प्रसिद्ध झेला बावजी के मेले का संबंध किस जनजाति से है? डामोर जनजाति से है। कौन सी जनजाति से है? डामोर जनजाति से। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, होली का अवसर, होली के अवसर पर इलोजी की सवारी कहाँ निकाली जाती है? बाड़मेर में निकाली जाती है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, वीर तेजाजी पशु मेला आयोजित होता है तिलवाड़ा में। कहाँ आयोजित होता है? तिलवाड़ा में आयोजित होता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, वृक्षों के संरक्षण से संबंधित मेला कौन सा है? खेजडली का मेला वृक्षों के संरक्षण से संबंधित मेला है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में वॉल स्टोनाइट कहाँ पाया जाता है? सिरोही और डूंगरपुर में पाया जाता है। फिर आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य की कुल स्थलीय सीमा की लंबाई है 5920 किलोमीटर, 5920 किलोमीटर की लंबाई है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, गोगुंदा और कुंभलगढ़ के मध्य का भाग क्या कहलाता है? भोराट का पठार कहलाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में किसान आंदोलन का जनक माना जाता है? विजय सिंह पथिक को माना जाता है। ऊंट का श्रृंगार करने, ऊंट का श्रृंगार का वर्णन किस गीत में किया जाता है? गोरबंद में। किस में किया जाता है फ्रेंड्स? गोरबंद में किया जाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में डूंगरपुर और बांसवाड़ा को पृथक करने वाली नदी कौन सी है? माही नदी। कौन सी नदी है? माही नदी। राजस्थान का सबसे प्राचीन संगठित उद्योग है सूती वस्त्र उद्योग। कौन सा उद्योग है? सूती वस्त्र उद्योग। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान की भौगोलिक स्थिति कौन क्या है? राजस्थान की भौगोलिक स्थिति देखिए, 23 डिग्री 30 एवं 30 डिग्री 12 उत्तरी अक्षांश और उनहत्तर डिग्री 30 एवं 78 डिग्री 17 पूर्वी देशांतर के मध्य है। फिर देखें नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के कौन से भाग में सर्वाधिक वर्षा होती है? तो दक्षिणी पूर्वी भाग में सर्वाधिक वर्षा होती है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में संभागों और जिलों की संख्या है 7 संभाग है और 33 जिले हैं राजस्थान में। राजस्थान की 1070 किलोमीटर लंबी पाकिस्तान से लगी सीमा रेखा का क्या नाम है? रेड क्लिफ रेखा। फिर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के क्षेत्रफल का कितना भूभाग रेगिस्तानी है? तो लगभग दो तिहाई। फिर next question, rock phosphate, rock phosphate के राजस्थान में प्रमुख स्थान कौन से हैं? झामर, कोटड़ा, व बी बीरमानिया। क्या है? झामर कोटड़ा व बीरमानिया। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान की लंबाई कितनी है? राजस्थान की लंबाई कितनी है? पूर्व से पश्चिम, पूर्व से पश्चिम आठ सौ उनहत्तर किलोमीटर और उत्तर से दक्षिण 826 किलोमीटर है। ठीक है, फिर देखें नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान का क्षेत्रफल भारत के क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? तो दस पॉइंट चार एक प्रतिशत है। कितना है? दस पॉइंट चार एक प्रतिशत। फिर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के किस जिले में सूर्य की किरणों का तिरछापन सर्वाधिक होता है? तो श्री गंगानगर में। कहाँ होता है? श्री गंगानगर में होता है। फिर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान का क्षेत्रफल इजरायल से कितना गुना है? राजस्थान का क्षेत्रफल इजरायल से कितना गुना है? तो सत्रह गुना बड़ा है। कितना है? कितना गुना बड़ा है? सत्रह गुना बड़ा है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, लच्छू महाराज का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है? कथक से। किससे है? कथक से। फिर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में चलने वाली शुष्क और धूल भरी हवाएं क्या कहलाती है? लू कहलाती है। फिर next question, annals and antiquities of Rajasthan के रचयिता है colonel James Tod. Next question देखिए फ्रेंड्स, राजस्थान का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है? भरतपुर को राजस्थान का प्रवेश द्वार कहा जाता है। राजस्थान के किस होटल को पर्यटन के क्षेत्र में पांच सितारा होटल का पुरस्कार मिला? तो जयपुर के जल महल को। किसे मिला है? जयपुर के जल महल को, महल को। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, ढोल नृत्य किस क्षेत्र में किया जाता है? जालोर में। कहाँ किया जाता है? जालोर में। फिर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, बिजोलिया किसान आंदोलन के प्रणेता थे विजय सिंह पथिक। फिर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, जून माह में सूर्य किस जिले में लंबवत चमकता है? बांसवाड़ा में। कहाँ पे फ्रेंड्स? बांसवाड़ा में। फिर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, बनास नदी का उद्गम स्थल है। बनास नदी का उद्गम स्थल है खमनोर। कौन सा है? खमनोर। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान सरकार द्वारा संचालित राजकीय लवण स्रोत कहाँ पर स्थित है? डीडवाना व पंचभद्रा में। कहाँ है? डीडवाना व पंचभद्रा में। उड़िया पठार किस जिले में स्थित है? सिरोही जिले में। कहाँ है? सिरोही जिले में स्थित है। फिर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के सबसे अधिक वर्षा वाला जिला कौन सा है? झालावाड़। कौन सा जिला है फ्रेंड्स? झालावाड़। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, चित्तौड़ का किला किसने बनवाया था? तो चित्रांगद मौर्य ने बनवाया था, सातवीं शताब्दी में बनवाया था। ठीक है, फिर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में शीशे की सबसे बड़ी खान कहाँ स्थित है? जावर में। कहाँ स्थित है? जावर में शीशे की सबसे बड़ी खान स्थित है। भारत का एकमात्र रावण मंदिर कहाँ है? भारत का एकमात्र रावण मंदिर कहाँ है? जोधपुर में। फिर देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा से लगने वाली झीलें कौन कौन सी है? तो चार झीलें हैं, बाड़मेर, जैसलमेर, बीकानेर और श्री गंगानगर। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में मैंगनीज हेतु का सबसे बड़ा उत्पादक जिला कौन सा है? बांसवाड़ा। फिर देखें नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स, राजस्थान की सीमा किस राज्य से सर्वाधिक लंबाई में लगती है? मध्य प्रदेश। किससे लगती है? मध्य प्रदेश। कर्क रेखा राजस्थान के किस जिले से छूती हुई गुजरती है? तो डूंगरपुर व बांसवाड़ा से होकर गुजरती है। फिर देखें नेक्स्ट क्वेश्चन, संत रैदास किसके शिष्य थे? संत रैदास किसके शिष्य थे? संत रामानंद जी के। फिर देखो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछ रहे हैं, जिस नदी का जल अरब सागर में प्रवाहित नहीं होता वो कौन सी नदी है? खारी। फिर देखें क्या क्वेश्चन है, सबसे अधिक नदियां किस संभाग में पाई जाती है? कोटा में पाई जाती है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में खारे पानी की जिले जिले में सागर के अवशेष टेडिस टेथिस सागर है। क्या है? टेथिस सागर। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, पश्चिमी रेगिस्तान की सबसे लंबी नदी बनास नदी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, किस योजना के द्वारा लघु और सीमांत किसानों को सिंचाई कार्य में सहायता दी जाती है? तो जीवन धारा योजना के माध्यम से। लील टॉस पुस्तक के रचयिता हैं कन्हैया लाल सेठिया। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, मांडलगढ़ के पास कौन सी तीन नदियां त्रिवेणी संगम बनाती है? बनास, बेडच और मेनाल नदियां। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में सर्वाधिक सूर्योदय किस जिले में होता है? धौलपुर में। कहाँ होता है? धौलपुर में।
राजस्थान का सर्वाधिक ठंडा स्थान कौन सा है? राजस्थान का सर्वाधिक ठंडा स्थान कौन सा है? माउंट आबू। कौन सा है फ्रेंड्स? माउंट आबू। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वतंत्रता आंदोलन में अहम भूमिका निभाने वाले स्वतंत्रता सेनानी लादू राम जोशी का जन्म किस जिले में हुआ? तो सीकर जिले में हुआ। कौन से जिले में हुआ? सीकर जिले में। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान का सागवान कौन सा वृक्ष कहलाता है? रोहिड़ा। सरिस्का में बाघों के विलुप्त होने की घटना की जांच हेतु केंद्र सरकार ने किसकी अध्यक्षता में कार्य दल बनाया? सुनीता नारायण। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान का सर्वाधिक शुष्क स्थान कौन सा है? फलोदी। कौन सा है? फलोदी। राजस्थान का सर्वाधिक लू और आंधी वाला जिला कौन सा है? श्री गंगानगर सर्वाधिक लू और आंधी वाला जिला है। हल्दी घाटी के युद्ध में किस मैदान में राणा प्रताप मुगलों, मुगल सेना से घिर गए थे? तो कौन सा था वो मैदान? खमनोर गांव के रक्त तलाई के मैदान में। खमनोर गांव के रक्त तलाई के मैदान में। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, हीरा राजस्थान में कहाँ पाया जाता है? केसरपुरा में। कहाँ पाया जाता है? केसरपुरा में। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में बेंटोनाइट के भंडार कहाँ स्थित है? राजस्थान में बेंटोनाइट के भंडार कहाँ स्थित है? झालावाड़ में स्थित है। कहाँ स्थित है फ्रेंड्स? झालावाड़ में। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान का सबसे पूर्वी जिला है ढोलपुर। राजस्थान का सबसे पूर्वी जिला है ढोलपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन, लूनी नदी के पास कौन सा शहर बसा हुआ है? अजमेर। लूनी नदी के पास कौन सा शहर बसा हुआ है? अजमेर। फिर देखें friends, next last question friends, Rajasthan के किस लोक देवता ने मुस्लिम आक्रमणकारी महमूद गजनवी के साथ युद्ध किया था? वो कौन से राजस्थान के लोक देवता थे? गोगा जी। कौन थे फ्रेंड्स? गोगा जी। तो ठीक है फ्रेंड्स, आज की क्लास मैं यहीं पे समाप्त करती हूँ। कल मैं आपके लिए इसी तरह के और भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस लेके आऊंगी जो आपके, अ, PTET और BSTC exam में आपके लिए हेल्पफुल होने वाले हैं। तो, अ, अगर आपको क्लास अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो, वीडियो को लाइक, शेयर और सब, अ, कमेंट भी कीजिए फ्रेंड्स। अगर अभी तक किसने भी, अ, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी करें। Okay friends, have a nice day, bye bye.